नमस्कार दोस्तों, study Track चैनल पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे As You Like It एक प्ले जो william shakespeare द्वारा पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में लिखा गया था तथा सोलह सौ तेईस ईस्वी में इसे पब्लिश किया गया था और यह एक पेस्टोरल कॉमेडी है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इसके करेक्टर्स से। इसमें पहला करेक्टर है ड्यूक फेडरिक का, जो ड्यूक सीनियर का छोटा भाई है और सीलिया का पिता है। रोजलिंड, जो ड्यूक सीनियर की बेटी है। सीलिया, जो ड्यूक फेडरिक की डॉटर है और रोजलिंड की सिस्टर है। चार्ल्स, जो एक रेसलर है। ओलिवर, जो सर रोलैंड का बड़ा बेटा है तथा उसका उत्तराधिकारी है। जैक्विस, जो सर रोलैंड का दूसरा बेटा है तथा ओरलैंडो, जो सर रोलैंड का तीसरा बेटा है। एडम एक वफादार बूढ़ा नौकर है जो ओरलैंडो के साथ फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में रह जाता है। इस प्ले की शुरुआत होती है जब ओरलैंडो अपने भाई ओलिवर के बारे में एडम से कहता है कि उसके भाई ओलिवर ने उसके साथ बहुत गलत किया। इतनी ही देर में ओलिवर वहां आ जाता है। ओरलैंडो उसके भाई को भी वही बोलता है जो उसने एडम को बोला था कि तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया है। इसके बाद ओरलैंडो अपनी बात कहकर वहां से चला जाता है तथा इसके बाद वहां चार्ल्स आ जाता है जो कि एक रेसलर है और ओलिवर से कहता है कि ड्यूक फेडरिक ने अपने भाई ड्यूक सीनियर को र-, अपने राज्य से भगा दिया है तथा ड्यूक सीनियर अब फॉरेस्ट ऑफ आर्डन के जंगलों में चला गया है तथा ड्यूक सीनियर की बेटी रोजलिंड को उसने अपने राज्य से नहीं निकाला है क्योंकि रोजलिंड ड्यूक फेडरिक की बेटी सीलिया की सबसे अच्छी दोस्त है। और चार्ल्स ओलिवर से कहता है कि कल सुबह मेरे साथ तुम्हारे भाई ओरलैंडो की फाइट है, तुम चाहो तो उसे समझा सकते हो कि यह फाइट तुम नहीं करोगे। तब ओलिवर कहता है कि मैंने अपने भाई ओरलैंडो को समझाने की बहुत कोशिश की, परंतु वह तुम्हें हरा कर ही मानेगा, इस जिद पर अड़ा हुआ है। इतनी सुनकर चार्ल्स भी गुस्से में वहां से चला जाता है। इसे देखकर ओलिवर बहुत खुश होता है क्योंकि वह भी यह चाहता है कि ओरलैंडो इस मुकाबले में लड़े और चार्ल्स द्वारा मार दिया जाए और मुझे यह सारी संपत्ति मिल जाए, क्योंकि अगर ओरलैंडो जिंदा रहेगा तो ओलिवर ने उसके पिता की संपत्ति को दो बराबर भागों में बांटना पड़ेगा तथा एक हिस्सा ओलिवर के पास व दूसरा हिस्सा ओरलैंडो को देना पड़ेगा। आगे सीलिया अपनी चचेरी बहन रोजलिंड को मना रही है क्योंकि सीलिया के पिता ड्यूक फेडरिक ने रोजलिंड के पिता ड्यूक सीनियर को अपने राज्य से भगा दिया है।
अंत सीलिया रोजलिंड को कहती है कि तुम मेरी सगी बहन की तरह हो और मेरे पिता भी तुम्हारे पिता की समान ही हैं। इतनी ही देर में एक नौकर इन दोनों बहनों के पास आता है और कहता है कि अब थोड़ी देर बाद एक रेसलिंग का मैच होने वाला है, जो चार्ल्स और ओरलैंडो के बीच होगा। इन सभी को पता होता है कि चार्ल्स एक बहुत ही खतरनाक व पुराना रेसलर है, वह ओरलैंडो को मार भी सकता है। तभी दोनों बहनें ओरलैंडो के पास जाती हैं और कहती हैं कि तुम इस रेसलिंग से अपना नाम वापस ले लो, क्योंकि तुम इस रेसलिंग को लड़ने के लिए काफ़ी छोटे और नौसिखिया हो, तुम्हें इतना अनुभव भी नहीं है। लेकिन ओरलैंडो इन दोनों बहनों की बात को मना कर देता है तथा लड़ाई लड़ने के लिए चला जाता है। ओरलैंडो किस्मत से इस रेसलिंग को जीत भी जाता है तथा इसे देखकर रोजलिंड बहुत खुश होती है। इसके बाद ओरलैंडो व एडम अपना राज्य छोड़कर फॉरेस्ट ऑफ एडन में चले जाते हैं, क्योंकि ओरलैंडो को पता चल जाता है कि उसका भाई ओलिवर उसे मारना चाहता है। आगे सीलिया रोजलिंड से कहती है कि तुम उस ओरलैंडो को पसंद करने लगी हो। इसके बाद वहाँ ड्यूक फेडरिक आ जाता है, जो सीलिया के पिता हैं, और वह रोजलिंड से कहते हैं कि तुम अभी के अभी इस राज्य को छोड़कर अपने पिता ड्यूक फेडरिक के पास चली जाओ। और ड्यूक फेडरिक वहाँ से चला जाता है तथा सीलिया रोजलिंड से कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ राज्य छोड़कर साथ चलूँगी। और इसके बाद ये दोनों बहनें तथा एक इनमें से दरबारी इनके साथ चले जाते हैं और रोजलिंड एक आदमी का रूप बना लेती है तथा साथ में दरबार में से एक व्यक्ति टच स्टोन को भी साथ ले जाते हैं और ये तीनों बहनें रोजलिंड के फादर ड्यूक सीनियर को फॉरेस्ट ऑफ एडन में ढूँढने लगते हैं। ड्यूक सीनियर के साथ जो लोग हैं वह उसके बहुत वफादार तथा बहादुर हैं तथा वे सभी फॉरेस्ट ऑफ ईडन में बहुत अच्छी तरह से रहते हैं। अब जब ड्यूक फेडरिक को यह पता चलता है कि रोजलिंड के साथ साथ उसकी बेटी सीलिया भी गायब है तो उसे बहुत गुस्सा आता है और वह ओरलैंडो के बड़े भाई ओलिवर से मिलने पहुँच जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि जब ओरलैंडो ने अपना राज्य छोड़ा था तथा वहाँ फॉरेस्ट ऑफ ईडन में चला गया था तो वह साथ में उसकी बेटी को भी ले गया होगा, परंतु यह उसका शक बहुत गलत था। आगे जब रोजलिंड और सीलिया फॉरेस्ट ऑफ ईडन में प्रस्थान करती है तो इनकी शुरुआत में शिपर्ड से होती है मुलाकात, जिसका नाम सिल्वियस तथा कॉर्निल होता है और जिनसे ये दोनों बहनें एक आदमी के रूप में है तथा एक औरत के रूप में है। ये अपने रहने के लिए एक कॉटेज खरीदती हैं। ओरलैंडो जिस जिस रास्ते पर चलता है वह साथ ही साथ उन पोयम को पेड़ों पर लिखता चलता है जो उसने रोजलिंड के लिए लिखी थी। आगे जब ओरलैंडो व एडम फॉरेस्ट ऑफ ईडन में चलते चलते ड्यूक सीनियर और उसके साथियों के पास पहुँच जाते हैं तथा उनसे खाने के लिए मांगते हैं। इतने में ड्यूक सीनियर ओरलैंडो से कहते हैं कि आओ मेरे पास बैठकर खाना खाओ, परंतु ओरलैंडो अपने साथी एडम के लिए खाना ले जाना चाहता है क्योंकि एडम को भी बहुत भूख लगी हुई थी। और जब सीलिया व रोजलिंड उस रास्ते पर चलते हैं और उन पेड़ों पर लिखी हुई पोयम को पढ़ते हैं तो रोजलिंड के लिए लिखी गई थी। वे दोनों सोचती हैं कि इस जंगल में कौन रोजलिंड के लिए पोयम लिख सकता है। और थोड़ी देर बाद उन दोनों बहनों की मुलाकात ओरलैंडो से हो जाती है, परंतु ओरलैंडो इन दोनों बहनों को पहचान नहीं सकता क्योंकि उन्होंने अपना रूप बदला हुआ है। इनके बदले हुए रूप के कारण इनको पहचानना बहुत मुश्किल होता है। और साथ ही इन दोनों बहनों को पता चल जाता है कि ये जो पेड़ों पर पोयम लिखी हैं ये ओरलैंडो ने ही लिखी हैं। फिर ये दोनों बहनें ओरलैंडो से पूछती है कि ये रोजलिंड कौन है और तुम इससे कितना प्रेम करते हो। और अब ओरलैंडो भी इन दोनों का अच्छा दोस्त बन जाता है, जिससे ये इनके कॉटेज पर आने जाने लगता है। ड्यूक फ्रेडरिक ओलिवर से कहता है कि तुम भी फॉरेस्ट ऑफ एडन में जाओ और अपने भाई ओरलैंडो के साथ साथ मेरी बेटी सीलिया को भी ढूंढो। और ओलिवर अब इस जंगल में आ जाता है, लेकिन तभी एक शेर ओलिवर पर हमला कर देता है और ओरलैंडो ओलिवर को बचाने के लिए उस शेर से लड़ने लगता है। इतने में ओलिवर को अपने आप पर बहुत शर्म तथा गुस्सा महसूस होता है, क्योंकि वो जिस भाई को मारना चाहता था तथा जो मेरे कारण राज्य से भागकर इस जंगल में रह रहा है, आज मेरी उसे भाई ने शेर से लड़कर मेरी जान बचाई। लेकिन शेरनी से लड़ते समय ओरलैंडो घायल हो जाता है। तभी ओरलैंडो अपने बड़े भाई ओलिवर से कहता है कि मैं अब इस स्थिति में नहीं हूँ, मैं चल नहीं सकता, परंतु तुम उस कॉटेज पर जाओ जहाँ तुम्हें एक आदमी व एक औरत मिलेंगे और यह मेरा खून लगा हुआ रुमाल उन्हें देना और साथ में कहना कि आज मैं उनके पास नहीं आ पाऊँगा। ओलिवर वहाँ जाकर जब वापस ओरलैंडो के पास आता है और कहता है कि मैं सीलिया को बहुत पसंद करने लगा हूँ। इतनी ही देर में वे दोनों भी ओरलैंडो के पास आ जाती जाते हैं। तभी ओरलैंडो अपने बड़े भाई की सीलिया से शादी की बात रोजलिंड से करता है, जो गैनीमीड नाम से एक आदमी बना हुआ है।
सीलिया की शादी के लिए वो उसे हाँ कर देते हैं। अब रोजलिंड जो आदमी के रूप में है, जिसका नाम गैनीमिड है, ओरलैंडो से कहते हैं कि तुम मेरी, तुम तुम्हारी प्रेमिका रोजलिंड को तुम्हारे पास मैं ला सकता हूँ। इतने में ओरलैंडो कहता है कि तुम रोजलिंड को बुलाओ तथा कल ओलिवर की शादी सीलिया के साथ है तथा मेरी शादी रोजलिंड के साथ हो जाएगी। आगे इस शादी के दिन सभी लोग इकट्ठे होते हैं और जब ड्यूक सीनियर को पता चलता है कि यह गैनीमिड नाम का व्यक्ति अथवा रोजलिंड के बदले रूप में उसकी बेटी को ला सकता है तो वह भी इसे देखने अथवा अपनी बेटी रोजलिंड को देखने के लिए शादी में चला आता है। और शादी के समय जब दोनों बहनें तैयार होकर आती हैं तो सभी लोग चौंक जाते हैं, परंतु उन दोनों बहनों ने बताया कि कैसे वे दोनों बहनें यहाँ पहुँची और वे दोनों क्यों रूप बदलकर जंगल में रह रही थी। इतने में एक एक सेवक और यह खबर लेकर आता है कि ड्यूक फेडरिक अपने बड़े भाई ड्यूक सीनियर को मारने के लिए जंगल की तरफ आ रहा है। रास्ते में ड्यूक फेडरिक को एक पादरी मिलता है तथा वह उसकी बातों से प्रभावित हो जाता है और उसके साथ पादरी बन जाता है और अपना सारा राजपाट अपने बड़े भाई ड्यूक सीनियर को सौंप देता है। इसी के साथ यह प्ले समाप्त होता है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर व कमेंट ज़रूर करें और ऐसी ही स्टडी रिलेटेड वीडियोज़ को देखने के लिए study Track चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि हमारी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।